Hello Friends, Welcome to Jyotish Gyanamala Channel आज हम बात करेंगे Aquarius यानि कुम्ब राशी के बारे में Friends, कुम्ब वायू तत्व की राशी है और इसका स्वामी ग्रह है शनी कुम्ब राशी के लोग मूल रूप से मजबूत और आकरशक व्यक्तित्व के स्वामी होते हैं ये थोड़े शर्मीले एवं शान्त परंतु उर्जा से भरपूर होते हैं इस राशी की सबसे खास बात यह है कि ये लोग मानवी गुणों से भरपूर एवं दूरदर्शी होते हैं एवं भविश्य देख पाने में सक्षा ये जानते हैं कि इन्हें अगले पांच या दर्स वर्षों में क्या करना है फ्रेंड्स कुम्बराशी के लोग काफी आधुनिक, प्रगतिशी, फैशनेवल एवं खुले विचारों के होते हैं अवन समाज की बहतरी के लिए किये गए कारेओं में सनलंग रहना पसंद करते हैं दोस्तों कुम्राशी के लोग काफी इमानदार अवन प्रें में वफादार होते हैं ये अपने जीवन साथी को बरावर की स्वतंतरता देने वाले होते हैं ये अपने प्रीजनों के लिए सेक्रिफाइसिस करने में भी नहीं कत्राती है। कुम्भ राशी के लोग पैसा कमाने और उसे खर्च करने के बीच में अच्छा बैलेंस रखते हैं। इस राशी की महलाओं का व्यक्तित्व रहस्मय एवं स्वतंत्र होता है और ये नेचर वाइस काफी हस्मक होती है। कुम्भ राशी के लोगों को मित्रों के साथ मौज मस्ती करना, लंबी-लंबी गुफ्तुगू करना, एवं मित्रों से घिरे रहना बेहत पसंद होता है। वाईउ तत्व की राशी होने के कारण, ये लोग अपने मन का भरपूर उप्योग करते हैं और जीवन जीते हैं। तो ये तो थी इनकी कुछ खूबियां अब जानते हैं इनकी कमियों के बारे में। इस राशी का स्वामी शनी होने के कारण ये लोग कभी-कभी दरपोक एवं संकी होते हैं ऐसा भी देखा जाता है कि कभी-कभी ये लोग संकोची और आलसी भी होते हैं जिद्धी और उदासीन होना भी कभी-कभी देखा गया है इनका यही द्रश्टिकोंट इन्हें अन्य लोगों से दूर कर देता है कुम्ब राशी के लोगों की मिथुन एवं तुला राशी के लोगों से काफी अच्छी बनती है इस राशी के लिए शुब दिन, शनिवार एवं शुब रंग, नीला, हरा और काला है इनके लिए शुब अंक चार और आठ है इवं इनका राशी रतन है नीलम तो फ्रेंड्स ये तो थी कुम्ब राशी की कुछ विशिष्टा है मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ अन्य जानकारियों के साथ अगर आपको ये जानकारिय अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें थैंक यू सो मच